Hello friends, welcome to all of you in my YouTube channel Padhai with PK. दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ने जा रहे हैं gyansetu Subodh के गणित भाग को। तो आज के इस वीडियो में हम गणित को पढ़ेंगे gyansetu Subodh की, और जो हमारा पेज नंबर होगा वह हमारा पेज नंबर 101 एंड 102 होगा। पिछले वीडियो में मैंने पेज नंबर 100 तक कंप्लीट करा दिए थे। तो चलिए वीडियो ज़्यादा समय न लेते हुए शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले आप सभी से रिक्वेस्ट करते हैं कि यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ प्लीज़ एंड प्लीज़ हमारे यूट्यूब चैनल पढ़ाई विद पीके को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करें और इसे अपने दोस्तों को भी ज़रूर शेयर करें। तो चलिए बढ़ते हैं हम अपने सवाल पे, जो कि है हमारा पेज नंबर 101, पेज नंबर 101। तो चलिए देखते हैं पेज नंबर 101 का पहला सवाल। चाय के लिए 3 कप पानी व 1 कप दूध लिया जाता है, तो पानी व दूध का अनुपात ज्ञात कीजिए। तो देखिए, आपको बोला है पानी और दूध का अनुपात ज्ञात करने। तो बताइए, आपने पानी कितना कप लिया, तो पानी 3 लिया, दूध कितना लिया, वो 1 लिया, तो इसका अनुपात क्या हो गया, तो इसका अनुपात आपका हो गया तीन अनुपात एक। कितना हो गया, तो तीन अनुपात एक हो गया यहाँ पे आपका आंसर। तो यहाँ पे आप आंसर क्या लिखिएगा, तीन अनुपात एक। ठीक है, चलिए तो चलते हैं अपने अगले सवाल पे, जो कि है हमारा सवाल नंबर 2। ये था आपका तीन अनुपात एक। सवाल नंबर 2 क्या बोल रहा है, तो सवाल नंबर 2 में दिया गया है सुनिधि का भार शेफाली के भार का दुगुना है, तो दोनों के भार का अनुपात ज्ञात कीजिए। तो क्या दिया, सुनिधि का भार शेफाली के भार के दो गुना है, तो दो अनुपात एक। इसका अनुपात क्या हो जाएगा, दो अनुपात एक, क्योंकि सुनिधि का भार यदि 2 किलो है तो शेफाली का भार 1 किलो, यानी कि यदि इसका भार 20 किलो है तो शेफाली का भार आपका 1 किलो है। ठीक है, तो सुनिधि का भार शेफाली के भार का दुगुना है। सवाल नंबर 3, एक तिमाही का पूरे वर्ष के साथ अनुपात। देखिए, एक तिमाही में कितने महीने होते हैं, 3 महीने। पूरे वर्ष में कितने महीने होते हैं, 12 महीने। जैसे कैंसिल कीजिए तो कितने हो गए, एक अनुपात चार। कितने आ गया इसका आंसर, एक अनुपात चार। तो यहाँ पे जो इसका आंसर होगा वो आपका हो जाएगा एक अनुपात चार। ठीक है, तो अब इसे नोट इस तरह से कर लें। चलिए अगला सवाल देखते हैं, सवाल नंबर 4। मेज की लंबाई 120 सेंटीमीटर, चौड़ाई 60 सेंटीमीटर, लंबाई और चौड़ाई का अनुपात ज्ञात कीजिए। तो कितने हो जाएंगे, 120 अनुपात 60। कट करेंगे 60 से तो ये 2 बार में, और ये आपके कट गए एक बार में, तो कितने कितने आंसर आ गए, तो दो अनुपात एक हो गया आपका आंसर। तो लंबाई और चौड़ाई का अनुपात यहाँ हो जाएगा दो अनुपात एक।
ठीक है, तो आप इसे इस तरह से नोट कर लेंगे। चलिए अगला सवाल देखते हैं, सवाल नंबर पाँच, तीन सप्ताह व तीन दिन का अनुपात। देखिए तीन सप्ताह में कितने दिन, तो सात या इक्कीस दिन, अनुपात तीन। चलिए इसे कैंसिल कीजिए तो क्या हो गया, सात अनुपात एक, सात अनुपात एक, यहाँ पे आपका आंसर आ गया सात अनुपात एक। ठीक है, तो आप इसे इस तरह से नोट कर लें। चलिए मैं इसको इसके जगह पे रख देता हूँ। तो ये हो गया यहाँ पे आपके आंसर। सवाल नंबर छः, कार्यालय का समय दस से पाँच बजे तक है, यदि भोजनावकाश तीस मिनट का हो तो कुल समय व भोजनावकाश समय का अनुपात यहाँ कीजिए। देखिए दस से पाँच बजे तक है कार्यालय का अवकाश जो आपका दस बजे से पाँच बजे तक है, तो बताइए दस से पाँच के बीच में कितने घंटे हुए बताइए। तो देखिए दस के बाद पाँच, पाँच आने की हो गया सत्रह, तो दस से सत्रह यानी कितने घंटे, तो सात घंटे। कितने घंटे हो गए, तो दस बजे से पाँच बजे तक के बीच में सात घंटे होते हैं। ठीक है, तो कुल समय आपके हो गए सात घंटे, और भोजनावकाश कितना दिया, आधा घंटा का। तो इसको सॉल्व करने के लिए क्या करना है, दोनों तरफ दो से गुना करना पड़ेगा। तो इधर सात दूनी चौदह, इधर आ गए आपके एक, तो क्या आंसर आ गया, तो आपका आंसर आ गया चौदह अनुपात एक। तो आप यहाँ पे आंसर लिखिएगा, जैसे कि मैंने लिखा क्या कि सात अनुपात एक बटा दो बराबर चौदह अनुपात एक। ठीक है, तो आपको इसी तरह से लिखने हैं, यही होंगे इस सवाल के आपके आंसर। चलिए अगला सवाल देखिए, सवाल नंबर सात। रमेश ने चार हज़ार रुपये व सुरेश ने दस हज़ार रुपये व्यापार में लगाए, तो सुरेश व रमेश का धन, देखिए यहाँ पे नाम बदल दिया है, सुरेश व रमेश, पहले सुरेश कर दिया है, यानी कि पहले आपको सुरेश को लिखना होगा जिसने कि दस हज़ार रुपये लगाया है, उसके बाद रमेश को लिखना होगा जिसने कि चार हज़ार रुपये लगाए हैं। देखिए तीन जीरो से तीन जीरो कैंसिल हो गए, हो गए ये पाँच दूनी दस और दो दूनी चार, कितने आ गए, तो पाँच अनुपात दो आ गया आपका आंसर। कितना आ गया, तो पाँच अनुपात दो। ठीक है, तो आपको वहाँ पे तो काट के दिखाने नहीं है, इसलिए आप इतना लिख लीजिएगा, उसके बाद बराबर दे के पाँच अनुपात दो आप इस तरह से आंसर लिख दीजिएगा। चलिए मैं इसको इसके जगह पे रख देता हूँ। ठीक है, ये हो गए यहाँ पे आपके आंसर। अब है सवाल नंबर आठ, एक फैक्ट्री में कुल बहत्तर श्रमिक हैं, इसमें चौबीस पुरुष और शेष महिलाएं, तो ज्ञात कीजिए कुल पुरुष, कुल श्रमिक और पुरुषों की संख्या। देखिए कुल श्रमिक तो आपके बहत्तर हैं, ठीक है, दिया हुआ है, कुल पुरुष आपके चौबीस हैं। इसे किस चीज़ से कटेगा तो बारह से आपसे काट सकते हैं, या फिर चौबीस से भी काट सकते हैं। चौबीस तिया होता है आपका बहत्तर। तो देखिए ये तो आपके तीन हो गए और ये हो गए आपके एक, तो यह हो गया आपका तीन अनुपात एक। महिला व पुरुषों का अनुपात देखिए टोटल बहत्तर है, बहत्तर में चौबीस पुरुष हैं, तो महिला कितने होंगे, तो महिला आपके कितने हो जाएंगे अड़तालीस। तो माइनस कर लीजिए, महिला हो गए आपके अड़तालीस। तो बोला महिला और पुरुषों का अनुपात निकालो, तो महिला है अड़तालीस, पुरुष हैं आपके चौबीस, तो कितने अनुपात आ गए, तो अनुपात आप काटिएगा तो दो अनुपात एक आ जाएंगे। कितने आ जाएंगे, दो अनुपात एक। तो महिला व पुरुष का अनुपात हो गया दो अनुपात एक। ठीक है, तो आपको इसी तरह से इसे नोट कर लेना है। चलिए मैं इसको इसके जगह पे ले चलता हूँ। ठीक है, यह हो गया आपके आंसर और इसे आपको नोट नहीं करना है। चलिए अगला सवाल देखिए जो कि है हमारा सवाल नंबर नौ। एक आयताकार पार्क की लंबाई पचहत्तर है, चौड़ाई साठ है, तो लंबाई और चौड़ाई का अनुपात ज्ञात कीजिए, यानी कि पचहत्तर अनुपात साठ ज्ञात करने। देखिए पंद्रह से नौ काटेंगे, पंद्रह पचे पचहत्तर, पंद्रह चौके साठ, कितना आ गया, तो पाँच अनुपात चार आ गया यहाँ पे आपके आंसर। तो यहाँ पे आपके आंसर कितने हो जाएंगे, तो पाँच अनुपात चार हो जाएंगे यहाँ पे आपके इसके आंसर। ठीक है, चलिए अगला दिया है नौ सेंटीमीटर और डेढ़ मीटर का अनुपात बताइए। नब्बे सेंटीमीटर दिए हैं और डेढ़ मीटर, तो डेढ़ मीटर और कितने सेंटीमीटर होते हैं, तो डेढ़ सौ सेंटीमीटर होते हैं। एक जीरो से तो एक जीरो में कट गया, तीन तिया नौ, पाँच तिया पंद्रह, कितना आ गया तीन अनुपात पाँच। लेकिन आपको काट के इसमें नहीं दिखाना है, आपको डायरेक्ट लिख देना इतना बराबर तीन अनुपात पाँच। तो यह हो गया यहाँ पे आपका जो पेज नंबर था कितना वन हंड्रेड वन, तो पेज नंबर वन हंड्रेड वन यहाँ पे हो गया आपका इस तरह से समाप्त। चलिए बढ़ते हैं हम अपने अगले पेज पे 102 पे। लेकिन उससे पहले यदि अभी तक भी आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो please please and please channel को जरूर सब्सक्राइब करें और वीडियो को भी ज़रूर से ज़रूर लाइक करें। चलिए ये अगला सवाल देखते हैं पेज नंबर 102 का। दिया है अनुपात व समानुपात की अवधारणा समझकर बनाइए। 36 मिनट का एक घंटे से अनुपात निकालना है। तो देखिए 36 मिनट है और एक घंटे में कितने मिनट, 60 मिनट होते हैं। इसे कैंसिल कीजिएगा तो छः छः छत्तीस और छः से काटिएगा तो दस बार में, या फिर बारह से काटिएगा तो बारह दिया छत्तीस और बारह पंचे साठ, तो कितने आ गए तीन अनुपात पाँच आ गए आपके इसके आंसर। ठीक है, तो यह आंसर हो गया आपका तीन अनुपात पाँच। चलिए अगला देखते हैं, दो सौ पचास मिलीलीटर का दो लीटर से दो सौ पचास मिलीलीटर दिया है और दो लीटर और कितने होते हैं, तो दो लीटर बराबर होते हैं दो हज़ार मिलीलीटर। अढ़ाई सौ से इसे काटेंगे कितने बार में कटेंगे, तो यह आपके कटेंगे आठ बार में। कितने बार में, आठ बार में। कितने हो गए एक अनुपात आठ, तो यह हो जाएगा आपका एक अनुपात आठ। चलिए इसको इसके सही जगह पे व्यवस्थित कर दिया जाए।
और यह था आपका एक अनुपात आठ। तो यह हो गया यहाँ पे आपका आंसर नंबर ख। चलिए अगला देखते हैं सवाल नंबर दो। तीन बटा चार के समान दो तुल्य अनुपात लिखिए। तो दो तुल्य अनुपात लिखने देखिए तीन बटा चार के अनुपात मैंने बताया था, क्या करने हैं? ऊपर आपको इसे मान लीजिए दो से गुना कर दिए, कितने हो गया? छः। तो नीचे भी दो से गुना कर दिए, कितने हो गए? आठ। ऊपर मैंने मान लीजिए तीन से गुना कर दिया, कितने हो गए? नौ। नीचे भी तीन से गुना कर दीजिए बारह। तो यह हो गए आपके आंसर। ठीक है, तो यह दोनों हो गए इसके तुल्य अनुपात, लेकिन यहाँ पे आपको बराबर नहीं देने क्योंकि हमको अनुपात लिखने के लिए बोला है, बराबर दिखाने के लिए नहीं। तो अब कोमा यहाँ पे दे दीजिएगा। और चलिए अब इसको इसके सही जगह पे रख दिया जाए। ठीक है, चलिए अगला सवाल देखिए, सवाल नंबर तीन दिया गया निम्नलिखित रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। चलिए मैं इसे जूम कर देता हूँ ताकि आप लोग इसे भी इसे अच्छे से देख सकें। देखिए क्या किया है, इक्कीस से तीन मतलब कि सात से भाग दिया, तो ऊपर भी सात से भाग देंगे, सात दूनी चौदह दो आ जाएगा। देखिए यहाँ पे छः कर दिया, क्या किया इसको तीन से गुना किया, तो यहाँ भी क्या करना पड़ेगा, इसको तीन से गुना करना पड़ेगा, कितना आ गया नौ आ गया यहाँ पे आपका आंसर। ठीक है, तो आप समझ गए कि यहाँ पे क्या किया था और मैंने यहाँ पे इसे कैसे सॉल्व किया। ठीक है, चलिए अब अगले देखते हैं सवाल को, जो कि हमारा है सवाल नंबर चार। दिया है बारह सौ पचास को तीन अनुपात दो में बांटिए। तो बारह सौ पचास को तीन अनुपात दो में बांटना है। ठीक है, तो चलिए पहले से तीन में बांटते हैं, तीन लिख देना है ऊपर में और दोनों को जोड़िए, कितना आ जाएगा पाँच, तो पाँच लिख दीजिएगा आप नीचे में। ठीक है, चलिए इसे भाग कीजिए, कितने हो जाएंगे, तो पाँच से जब से भाग दीजिएगा तो पाँच दूनी दस, पचे पच्चीस, जीरो, कितने हो गए, तो यह हो गए आपके दो सौ पचास। तो दो सौ पचास गुने तीन कितना होता है, पच्चीस तिया पचहत्तर, सात सौ पचास हो गए। तो एक तो आ गया आपका सात सौ पचास। दूसरा क्या करना है, तो बारह सौ पचास है, लास्ट में दो था तो दो जोड़ने पे हमारा पाँच आया तो पाँच से भाग दे देंगे, निकालेंगे तो पाँच दूनी दस, पचे पच्चीस, दो सौ पचास और दो सौ पचास दूनी पाँच सौ। तो एक तो आ गया आपका सात सौ पचास और दूसरा आ गया आपका पाँच सौ। तो बस आपको इतना ही करके सॉल्व करके दिखाने के लिए बोला गया था। ठीक है, तो चलिए मैं इसको इसके सही जगह पे व्यवस्थित कर दूं। जैसे यहाँ पे इतने जगह तो नहीं दिए गए हैं, लेकिन आपको इसी तरह से छोटे छोटे अक्षरों में से सॉल्व करके यहाँ पे इसी तरह से लिखने हैं। ठीक है, तो चलिए मैंने दोनों आंसर को रख दिया। आप चलिए देखते हैं अपने सवाल, यानी कि सवाल नंबर पाँच को। दिया गया है पैंतालीस अनुपात छः ग्राम और छत्तीस ग्राम अनुपात अड़तालीस ग्राम समानुपात में है। हाँ तो कैसे, चलिए देखते हैं। देखिए पैंतालीस अनुपात आपको साठ दिया है, किससे कटेंगे, पंद्रह से, पंद्रह तिया पैंतालीस, पंद्रह चौके साठ, कितने आ गए तीन अनुपात चार। इसे देख लीजिए, छत्तीस अनुपात अड़तालीस दिए, किससे कटेंगे? बारह से। बारह दिए छत्तीस, बारह चौक अड़तालीस। बताइए दोनों बराबर आए क्या? हाँ आ गए। तो दोनों बराबर आ गए, मतलब कि ये क्या होगा, या समानुपात में होगा? तो बोलिएगा हाँ सर, यह समानुपात में है। तो लिखेंगे हाँ यह समानुपात में होगा। तब तो आप इसको कैसे दिखाइएगा, तो आप इसको यहाँ पे इस तरह से लाइन दे दीजिए और बस आप इसको इसी तरह से बना के यहाँ पे बना दीजिएगा, ठीक है। उसके बाद लिख दीजिएगा यहाँ पे हाँ। तो यह हो गया आपका आंसर। चलिए दिया है छः नंबर, बोला है कि समानुपात है तो x का मान ज्ञात कीजिए। देखिए छत्तीस बटा इक्यासी को कैसे लिखेंगे, तो छत्तीस बटा इक्यासी हो गए, इधर x है बटा तिरसठ हो जाएंगे। चलिए इसे सॉल्व कीजिए, कोई चीज़ है जैसे कि ये कटेंगे तो देखिए नौ चौके छत्तीस, नौ नौ में इक्यासी, ठीक है। अब इस नौ से इसे काटिए, नौ सत्ती तिरसठ, कितने आ गए, नौ सत्ती तिरसठ। अब क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो x इधर कुछ नहीं है तो x, उधर है तो नौ सात चौके अट्ठाईस, तो x का मान कितना आ गया, तो x का मान यहाँ पे आ गया आपका अट्ठाईस। तो आपको बस इसको इसी तरह से सॉल्व कर देने हैं। तो चलिए इसे इसके जगह पे अच्छे से रख दिया जाए। चलिए ठीक है, अब ये आपको थोड़ा अच्छे से दिख रहा होगा। चलिए बढ़ते हैं अपने अगले सवाल पे। दिया है x की छत्तीस बटा x बराबर है आपका x बटा सोलह। देखिए साइन यहाँ पे गलत किया गया, यहाँ पे डबल साइन होता है, यहाँ पे सिंगल होता है, कोई बात नहीं। चलिए देखिए तो वो छत्तीस बटा एक्स बराबर है एक्स बटा सोलह के, तो एक्स का मान निकालना, तो ये क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे एक्स और एक्स कितने हो गए, एक्स स्क्वायर, और इधर हो गया छत्तीस गुने सोलह, ठीक है। हमें एक्स के मान निकालने, तो बताइए इधर आके रूट बनेगा, बोलेगा हाँ सर, तो छत्तीस का रूट छः, दो का रूट चार का रूट दो, तो एक्स का मान कितना आ गया छः दूनी बारह। तो यह हो गया यहाँ पे आपके इसके आंसर। तो चलिए अब इसके अभी आंसर को इसके सही जगह पे रख दिया जाए, ठीक है। चलिए अगला सवाल देखते हैं। दिया यदि पंद्रह संतरों का मूल्य पचहत्तर रुपये है तो उनचालीस संतरों का मूल्य क्या होगा। देखिए पंद्रह संतरों का मूल्य आपको दिया है कितना रुपये है, पचहत्तर रुपये है। तो बताइए एक संतरे का मूल्य कितना बोलिएगा, तो बोलिएगा सर पंद्रह पच्चीस पचहत्तर पाँच रुपये। तो उनचालीस संतरे का मूल्य निकालना, क्या करेंगे, उन पाँच से गुना कर देंगे, नौ पच्चीस पैंतालीस के पाँच, और पाँच तिया पंद्रह और चार उन्नीस, कितना हो गया? एक सौ पंचानवे रुपये हो गए। कितने हो गए? एक सौ पंचानवे रुपये। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? एक सौ पंचानवे रुपये। तो आपको यहाँ लिख देना इस तरह कि उनचालीस संतरे का मूल्य कितने आ गए? तो नौ पचे पैंतालीस के पाँच, पाँच तिया पंद्रह और चार उन्नीस, एक सौ पंचानवे रुपये। ठीक है, चलिए अगला देखते हैं, चालीस नंबर दिया है, एक आदमी एक कार्य को छब्बीस दिन में पूरा करता है तो बीस आदमी कार्य पूरा करने में कितने दिन चाहिए? देखिए बोला है चालीस आदमी एक कार्य को छब्बीस दिन में पूरा करता है, ठीक है, तो बताइए तो टोटल काम कितना हो गया? तो चालीस आदमी करता है छब्बीस दिन, ये पूरा काम हो गया। करना कितना आदमी को है? बीस दिन, तो बीस से क्या कर देना है? भाग देना, दे दीजिए कितने हो गए? दो में हो गए। तो छब्बीस दूनी कितने होते हैं? बावन होते हैं। तो यहाँ पे जो आपके आंसर हैं वह हो जाएंगे बावन। तो आपको इसी तरह से आपका आंसर यहाँ पे लिख देना है, ठीक है। तो चलिए बढ़ते हैं अपने अगले सवाल पे, यानी सवाल नंबर दस पे, जो कि हमारा आज का अंतिम सवाल होने वाला है। लेकिन उससे पहले रिक्वेस्ट है कि आप हमारे यूट्यूब चैनल पढ़ाई विद पीके को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, उसे अपने दोस्तों को जरूर से जरूर शेयर करें। चलिए दिया दिया त्रिभुज के तीन कोणों का अनुपात इतना है, तो सबसे बड़े व छोटे कोण का मान ज्ञात कीजिए, ठीक है। देखिए पहला कोण तीन है तो ये तीन एक्स हो जाएगा, बीच वाला कोण एक है तो ये एक्स हो जाएगा, दो है तो ये दो एक्स हो जाएगा, और त्रिभुज के तीनों कोणों का योग कितना होता है? एक सौ अस्सी डिग्री होता है। तो देखिए तीन तीन छः एक्स का मान कितना आ गया? एक सौ अस्सी डिग्री आ गया। छः एक्स का मान हो गया आपका एक सौ अस्सी डिग्री। तो बताइए एक्स का मान कितना होगा? तो भाग देंगे तो छः तिया अठारह, तीस डिग्री। तो सबसे क्या बोला है? सबसे छो बड़ा सबसे छोटा, तो सबसे बड़ा कोण कितना है? तीन एक्स, तो कितना हो जाएगा? तीन तिया नौ, नब्बे डिग्री। और सबसे छोटा कोण क्या है? एक्स, तो ये तो हमारा आ ही गया तीस डिग्री। तो बस यह हो गए आपके आंसर। तब से क्या करना है, इसको इसके सही स्थान पे रख देना है। तो चलिए मैंने इसे यहाँ पे रख दिया है, तो अब बस आप इसको इसी तरह से नोट कर लें। और हमारा जो पेज नंबर था 102 वह समाप्त होता है। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में इसके आगे के पेजेस के साथ। तब तक आप चैनल को देखते रहिए, इसे अपने दोस्तों को शेयर कर कीजिए और इसे सब्सक्राइब कीजिए, और जितना से जितना हो सकते हैं आप इस चैनल के सब्सक्राइब को ग्रो करने में मदद कीजिए। तो चलिए मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।